शुप्रभार बुद्याजियों, सेंजिवेशकुन आदिकूर, बुजार्वी मालियंगे इक लास में आपका आदिक स्वाम। आजवां कक्षाचे हिंदी विशनें पाठाम बक्ती समस्तार ननी के बारे में अभ्यास करनें। मैं आपको əक काहाणी सुनाँगी जिसको आपको द्याक से सुना। एक ननी बतर को देए, जिसका नाम है ननी, एक दिन वहां दाराम में तैर हो ईएंगे वहा तैरकर टटपर आ जाते हिंगे। जैसे ही वहां तटपर आती है, वहां सामने देखती है कि एक बिच्चू दल्दल में फसा होगा है, बिच्चू बहुत जोर जोर से चिला रहा है कि ननी पहन मुझे बचा दे, उसकी पुपार सुनकर ननी को उस पर गया आजा है, ननी उसे उठा कर सुख्य स्थान बर रख देती है, जैसे हम सम जाते हैं कि जो बिच्चू होता है वाँ उसका सभाव कया है? डंग मानना, तो जैसे कि ननी बिच्चू को बहान निकलती है, तो बिच्चू उसे तुरण डंग मान देता है तो ननी बहाँ उसे काती है, कि अए बाई मैने तो आपकी जान मुझे है, तो तुमने बिच्चू क्यों मारा? यहाँ सुनकर बिचु उसे उत्तर देता है कि क्या करूँ मेरा तो सभब भी है दानि वामना इतना कब कर बिचु मां से निकव जादा है और ननी भी वापस ननी में चल पड़ती है वहार ननी में देर कर अपनी मां के पास पहुँच जाती है जैसी वहाँ उसकी मा कब सिर उसकी रहा देख रही होती है इसलिए उसकी मा ने उससे पूछा क्यों ननी बेटा आज तुम्हें इतनी देर क्यों हो गई मैं कब से तुम्हारा इंतजर कर रही की तभी ननी ने पूरी गठना अपनी मा को सुना कि मैं ने आज एक विच्छु दरदर से बचाया, उसकी मा बहत कूश्य हो जाती है, और करती है, या तो तुमने बहुत अच्छा काम किया है, तो ननी नम बचाती है, कि मैंने उसको बचाया को सही, परंग, बिछु ने मुझे डंग मार दिया, तबि उसकी मां उसे करती है देखो बेटा बिच्चु जो है उसका सुवावी है डंग माना वह उसका गुलाम है तो तुम कितनी भी उसकी मनाई करो या तुमें उसको कितनी घिवाब बचका वह डंग माना कभी नहीं चुलेगा तबी नणी अपनी मा से परती है, मा तुम देख ना, एक दिन में उसी दर्दी आदर छुडाता ही रोगा। बहुत दिन गुज़ा चालता है, बहुत दिनों के बाई, एक बाद फिर वही पीचुद, एक बाद फिर संकट में आ जाता है। इस बाद वहाँ पाने की धारा में गेर पड़ता है, और दुबने रपता है। उसे फिर नन्नी की यादा दिना। वह जोज़़ से नन्नी को उकाता है, बहन उजे बचा रो, बहन उजे बचा रो। उसकी करुणा बर फुकारश्मी का नन्नी महां जड़पड बागकर आजाती है। वहाँ जैसे ही नन्नी मिच्चु को बचाने चाहती है, तब ही उसे अच्छा रो। एक एक याद आजाता है कि यहाँ कोही गन्ने सुबावाला बिच्चु है। इस बाग मैं उसकी जान नहीं बचा रो। इतना सोचकर वहाँ रोचा रो। फिर भी फिर से बिच्चु जो है वहाँ जोर-जोर से चिलाता है और गिड़गिड़ाता है कि वहाँ उजे यहाँ से बचावा उजे यहाँ से निकाला। उसकी उकार सुन करो। नन्नी को बहुत दया आती है और ववा यह सोचती है कि शायर बीच्छु ने अपना गंदा सभाव को छोड़ दिया हो तो ववा उसको बचाने चल परती है जैसे ही नन्नी बीच्छु को बहा निकलती है वैसे ही अपने सभाव से जैसे ही बढ़ डंग माने जाता है तो बिच ननी उसे खाती है क्यों भै क्यों रुट गर आओ डंग मारो तबी बिचुदो है वह शर्मिन्दा हो जाता है शरम से पानी पानी हो जाता है कि ननी मैंने बहुत बार तुमसे रिश्वास लाज किया पर हर बड़ मेरे रिश्वास दातके बदले हैं हमेशा तूम मेरी जान बचाती हूँ मुझे झाया शिमन दर गّडे ऐसा क्यों तबी विच्छू जो है वह आओ ननी से पाता है कि दंगमाना हुमारा सुबर और बचाना नेरा। मैं मुसिबत में पड़े दोगों को हमेशा बचाती रहूंगी और तुम उन्हें दंगमा के रहना देखते हैं कौन जीता है। इतना वकर नन्नी मां से चल पड़ती है। वही हर दिन की गारा उसकी मां उसकी आज भी राह देखते हैं। तबी नन्नी वां पहुच जाती हैं और मां आज फिर से उसे पूचती है कि आज भी तुम भी इतने देली से आई हो। तबी नन्नी उन्हें पूरी गट्ना का बढ़ती है। और मां यह सुदक खुश हो जाती है कि आज फिर से नन्नी ने विचु की जाना जाए। और आज तो उसने एक और अच्छा कारे दिया कि अभी से विचु को वहां किसी को डंग नहीं मारेगा। आज उसने प्रण लिया कि वहां किसी भी निर्दोष प्राणी को अभी से जाना नहीं मारेगा। यह बात जैसी नन्नी अपनी मां को बताती है तो वहां बहुत खुश हो जाती है। और ननी की प्रशक्षा करती है कि तुमने अपने अच्छे स्वबाव के कारे विच्छों के गंदे स्वबाव को आज नस्ट कर दिया है या तुमने बहुत अच्छा कारे दिया है। नदी जो है, वो थी रखने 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 हैं, यानिकि कुछो का नाचिन रखने हैं तो हमें यहा कानजी से यहा सी प्मलकी है, हमारा अच्छा सुबाओ मैं कभी नहीं छोड़ना चाहिए और हमारे अच्छे सुभाव से हम बुरे सुभाव बाद को अच्छे रास्ते पर ला सकते हैं तो बच्चो आज हमें समझदा नथी का अभ्यास किया अब आपको शब्डा आता है कि कटी शब्ड़ अपने गुर्णोड में लिए है फ़रा है डगड़ यानि फीचट वड़ी खीली जमी मतलब उसमें पैर पड़ जाता है और उसके अंदर जस्ते ही जाते हैं उसको पड़े हैं डगड़ नंबर दो शैपान यानि कि श्करारिक सुझना नंबर की लापोरा आता है मतलब बेफिकली चाह, स्वबा, प्रकृती, आदर नंबर पांशमादी या फे उसको भो सकते हैं सरिकला समसा यानि एकाले गिंद्रिया यानि बिंदिकलना फितकना यानि कि रुपना या तफे जिज़त्मादा खिसियाक यानि श्यर्मिता करों उखा यानि घर्भरी उखा आज हुनने समझदार नंदी का अभ्यास के आपको घर में बैठ कर पुस्तक में से पार्ट मिंबर तीन समझदार नंदी का पठन करना है एक बल्स को ध्यान से पढ़ना है दिमाग में उतरना है उसके बार आपको यह वापर में अभ्यास काले दिया है वह भी आपको लिखना है बहुत से प्रश्णों के उतर आतुपीता में तो दिये गाए इसमें से देख कर समझदार पर किल देख कर पराला कर्श्ण है रिकर स्कान वरो यानि कि खाली जग्या पूरो नमबर एक, बिच्चु खानी चक्रा में अफ्रस गहा है, दो, डन उमाना बिच्चु का खानी चक्रा है, प्रश्य नमबर दो, भुभाव के अर्टरी, यह भुभावे आपके पुस्तर में बिलिये गरे हैं, इसमें से आपको उदर लिखना हैं, परता हैं अंसुनी करना, द दूसरा, भुषिवर, तीसरा, रसन, चौथा, स्वभाव, पाजवा, ठीरवर, तो आप अपने नोट्बुक में अच्छे लिखावड से यह भुभार्या करेंगें, आपका दिल शुब्र है, ऐसी शुबेच्चा